हेलो, हाय, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है आज के इस न्यू वीडियो में। आज जो मैं स्टॉक के बारे में बोलूँगा वो स्टॉक का नाम वो स्टॉक का नाम है Ganesh Housing corporation limited. इसमें भी काफ़ी अच्छा पैटर्न बना है। मैं ये स्टॉक के आगे बढ़ने के पहले कुछ अपडेट दे रहा हूँ। मैंने लास्ट एक वीडियो किया था, लास्ट एक वीडियो नहीं, दिन हो गया लेके करके, ये यहाँ पे था, क्या नाम है इसका, stock to buy on correction करके लिखा था यहाँ पे। उसमें मैंने दो स्टॉक के बारे में बोला था। जो ये पहला स्टॉक था उस दिन वो बिरला कॉर्पोरेशन लिमिटेड था। जो बिरला कॉर्पोरेशन का उस दिन मैंने एट सेवेंटी फाइव का था। और देख लीजिए बिरला कॉर्पोरेशन ऑलमोस्ट अच्छा मूव दिया है, ये काफ़ी कम टाइम में अच्छा मूव दिया है। और दूसरा मेरा स्टॉक था एक पेनिनसुला लैंड के बारे में था। तो पेनिनसुला लैंड मैंने यहाँ पे हुआ था जब सात रुपये था, तो उसमें मैंने दो लेवल्स बोले थे। जिस किसी को इंटरेस्टेड होगा ये दोनों स्टॉक के बारे में लेवल्स देखना। तो मैं फिर से भी बता दूँ, यहाँ पे मैंने नाम लिखा, ये बिरला कॉर्प करके एक स्टॉक है और दूसरा स्टॉक है पेनिनसुला लैंड। दोनों का मूवमेंट देख लेना कैसा गया कैसा नहीं गया। तो अभी स्टॉक के अभी जो वीडियो बना रहा हूँ वो Ganesh Housing के बारे में है। तो उसमें भी मुझे काफ़ी पहले कुछ लोगों ने पूछा था, तो उसमें कुछ दिख नहीं रहा था। एनीवे, जिस किसी के पास Ganesh Housing है उसमें काफ़ी अच्छे लेवल्स पे उसने ब्रेकआउट दिया है, क्या दिखने वाला है क्या नहीं दिखने वाला है, जिस किसी को रखना है, जिस किसी को एंट्री करना है वो भी एंट्री कर सकते हैं, बट एक लेवल्स के साथ, जैसे कि हर वीडियो में होते हैं मेरे। तो ये आज का जो क्लोजिंग प्राइस है, आज का सिक्स अप्रैल है, Ganesh Housing का sixty four rupees thirty five ऐसे है। इसमें मेरा वन ऑफ द फेवरेट, अभी मुझे एक पैटर्न दिखा था, अभी मैंने ड्रॉ किया है, वो आपको दिखाऊंगा थोड़ी देर में, अगर वीडियो के एंड तक बने रहोगे तो ठीक है। वीडियो के आगे बढ़ने के पहले एक चीज़ और बता दूं मैं, यहाँ पे मेरा एक नया यूट्यूब का चैनल है, काफ़ी दिन से फिर से एक्टिव नहीं है, उसमें होऊंगा। ये मेरा यूके यूएसए फॉरेस्ट का रिलेटेड है, जिस किसी को इंटरेस्टेड होगा एक बार जाके जरूर देख लेना, ठीक है। तो अभी बात करेंगे हम Ganesh Housing के बारे में फिर से। ये आपके सामने जो डेली का है, इसमें ये दो लाइन है इंपॉर्टेंट, ये दिख रहा है आपको, एक यहाँ पे एक है और एक यहाँ पे एक है। और थोड़े थोड़ी देर में कनेक्ट कराऊंगा आपको दोनों का इंपॉर्टेंस, एक यहाँ पे और दूसरा होता है यहाँ पे। दोनों थोड़ी देर में कनेक्ट कराता हूँ। तो ये आपके सामने Ganesh Housing का डेली का है। और ये जो यहाँ पे जो ब्रेकआउट हुआ है, आपको मैंने फर्स्ट ऑफ ऑल ये लाइन को मैं कर रहा हूँ ब्राउन, जो कलर चेंज कर रहा हूँ ताकि आपको डिफ्रेंशिएट हो इसमें। ये जो लेवल है फोर्टी एट रुपीज़ का, तो ये फोर्टी एट रुपीज़ का इंपॉर्टेंट लेवल है। यहाँ पे इसने ना दो थियरी अपना पूरा सही कर लिया है। एक तो पहली और तो एक मिनट में ये दोनों एरो निकाल देता हूँ तो आपको मैं बताता हूँ। इसमें जो भी कोई फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे इसने ब्रेकआउट किया है फोर्टी एट का, ठीक है। फोर्टी एट के बाद ये एक और एक इंपॉर्टेंट लेवल है, आपको मैं जब आगे लेके जाऊंगा तो समझेगा। ब्रेकआउट करने के बाद वापस इसने रिटेस्ट किया है यहाँ पे। मुझे जब किसने पूछा था तभी ये लेवल पे था, मेरे एक यूके का ग्रुप है उसमें। बट मेरे को तभी ये देखना था कि बाउंस बैक हुआ कि नहीं यहाँ पे। यहाँ पे शायद तब या तो कभी और पूछा था उन्होंने, बट वो सही से बाउंस बैक हुआ है और काफ़ी अच्छा लेवल था। फोर्टी एट रुपीज़ से लेके अभी जो गणेश हाउसिंग दिया सिक्सटी फोर रुपीज़ का, तभी देखते थे, हिम्मत करते तो हुआ था। बट एनीवे उसके बाद भी कुछ इंपॉर्टेंट लेवल था, इसलिए बताया नहीं था। अभी वो इंपॉर्टेंट लेवल क्रॉस हो गया है। अभी वीकली बेसिस में देखेंगे हम इसको तो काफ़ी अच्छे से समझेगा। तो इसमें फिर से एक लंबा चौड़ा टारगेट बनने का पॉसिबिलिटीज़ है। तो जिस किसी ने बोल रहा हूँ मैं फिर जिस किसी ने मिस कर दिया, एक बार पेनिनसुला लैंड देख लेना और एक बार बिरला कॉप जाके दोनों देख लेना। यहाँ पे मैंने नाम लिखा है आपको स्पेसिफाई करने के लिए। तो अब इसको हम वीकली लेके जाते हैं Ganesh Housing. तो Ganesh Housing आपके सामने है, ये है वीकली है। फिर से जिस किसने नोटिस किया रहेगा उसमें मेरा एक क्या बोलते हैं इसको, ये वीकली है। इसमें ना जो चैनल है ना चैनल, ये फिर से वुल्फ वेव नहीं है, ये चैनल है। ये चैनल का काफ़ी अच्छा काम हुआ है इसमें। जैसे कि अभी टाटा स्टील, काफ़ी बार मैंने बोला टाटा स्टील, एक बार टाटा स्टील भी जाके देख लेना। मैं स्टार्टिंग से वीडियो है, इसके बारे में काफ़ी मैंने अपडेट दिया है, रिसेंटली भी एक अपडेट दिया है। ये चैनल का काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट हुआ था। कहाँ पे इसका, यहाँ पे अच्छा ब्रेकआउट हुआ था Ganesh Housing का। तो अगर ये रडार में होता या तो मिलता तभी, या तो उस पर जाता था नजर, तो काफ़ी अच्छा एंट्री पॉइंट हो जाता था अपना। ये चैनल का जो ब्रेकआउट है यहाँ पे था एंट्री ट्वेंटी सिक्स। ये हमेशा रखना, चैनल का ब्रेकआउट मतलब सक्सेसफुल नहीं होता है। ऐसे कोई कोई पैटर्न है जो पैटर्न काफ़ी अच्छे चलते हैं, कोई स्टॉक्स ही काफ़ी है जो मतलब कुछ कुछ स्टॉक्स ही जो चैनल के अच्छे बाद में चलते हैं। मेरा Ganesh Housing का एक्सपेक्टेड ये है, अभी इसका टाइम फ्रेम मत पूछिए क्योंकि टाइम फ्रेम मैं हमेशा बोलता हूँ आइडिया नहीं है। ये ब्राउन लाइन का है मेरा ओवरऑल, इसका आने वाले दिनों में या तो महीनों में या तो साल भी लग सकता है इसको टारगेट बनने का। तो अब बाइंग रेंज का बात करेंगे, मैं वीकली टाइम फ्रेम इसलिए लेके आया। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो लाइन है, मैं अभी इसको जो पिंग करने जा रहा हूँ, ये भी इंपॉर्टेंट लाइन है, ये थोड़ी देर में मैं कनेक्ट कर रहा हूँ। तो इसका भी ब्रेकआउट दे दिया है और ये लेवल है फिफ्टी सेवन रुपीज़, ठीक है, जो पिंक वाला है और ब्राउन वाला। मैं लेवल्स बताने के पहले मैं सोच रहा हूँ कि आपको ना जो पिंक वाला लाइन है ना उसका एक ये बता दूँ, इंपॉर्टेंस बता दूँ, तब आपको समझेगा कि पिंक वाला लाइन का इतना ये क्यों है, क्या होता है इसको इंपॉर्टेंस। आपको दिख रहा है अभी पिंक लाइन जो मैं इसको हाईलाइट करने जा रहा हूँ, अभी मैंने जो पिंक लाइन हाईलाइट किया है उसका देखिए आप लेवल काफ़ी पहले से काफ़ी अच्छा चल रहा था। यहाँ पे दिख रहा है आपको, यहाँ पे उसके कुछ रेजिस्टेंस से ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पे ब्रेकआउट दिया था उसने 2014 में और इसने काफ़ी अच्छा मूव किया था। फिर से उसके बाद आप यहाँ से देख सकते हो यहाँ पे भी एक ब्रेकआउट था, बट ये नहीं चला, मतलब नहीं चला इन द सेंस चला अच्छा खासा, बट एनीवे मैं आपको पिंक लाइन का रजिस्टेंस बता रहा हूँ। यहाँ पे एक था, अब ये पिंक लाइन का यहाँ पे ब्रेकआउट दिया जहाँ पे मेरा एरो है। तो आप ये पिंक लाइन आप लेके जाओगे तो काफ़ी अच्छा है ये पिंक लाइन, काफ़ी पहले इसके रेजिस्टेंस थे। तो ये इन ओवरऑल ऐसे दिख रहा है पिंक लाइन का रेजिस्टेंस। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया रहेगा पिंक लाइन इंपॉर्टेंट क्यों है। अभी पिंक लाइन के बाद फिर से और एक रेजिस्टेंस है, तो जो भी कोई गणेश कॉर्पोरेशन होल्ड रखा है या तो जिस किसी ने मुझे पूछा था, मुझे इनका नाम याद नहीं आ रहा है, इसका एक इमीडिएट रेजिस्टेंस है जो रेजिस्टेंस है सेवेंटी फाइव रुपीज़।
ठीक है, ये तो रेजिस्टेंस हो गया। अब जिस किसी को एंट्री करना है, अगर वीकली का हम वेट करेंगे तो वीकली में आपको रिटेस्ट मिल सकता है। जैसे कि गणेश हाउसिंग का मैं आपको यहाँ पे वीकली में स्टार्टिंग में एक डेली में पैटर्न था ना, आपको ये ब्राउन लाइन का यहाँ पे दिख रहा है आपको, वीकली में इसने रिटेस्ट किया था। अब जिस किसी ने अगर स्किप करके यहाँ तक आया तो एक बार पीछे जाके देख लेना, मैंने एक डेली में भी बताया था कि उसने कैसे ये किया, क्या बोलते हैं उसको, आके रिटेस्ट किया है। तो ये ये ओवरऑल स्टॉक इसके इंडिकेटर्स कुछ टायर्ड दिख रहे हैं, पर हमेशा याद रखना मैं इंडिकेटर्स पे जाता ये नहीं करता हूँ, क्योंकि ऐसे स्टॉक जब रनअप होते हैं काफ़ी अच्छे रनअप होते हैं। जिस किसी ने टिप्स इंडस्ट्रीज के बारे में देखा रहेगा तो एक बार टिप्स इंडस्ट्रीज भी देख लेना, उसमें थका ही नहीं स्टॉक वो ज़्यादा मतलब एक थोड़ा टाइम कंसोलिडेट करता है, बाद में वो वापस से ब्रेकआउट देता है। टिप्स इंडस्ट्रीज के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, जिस किसी ने मेरा पहला वीडियो देखा रहेगा तो। तो अब Ganesh Housing के बारे में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है, फिफ्टी सेवन रुपीज़ जो ब्रेकआउट दिया है अभी, जो sixty four rupees thirty five चालू है, तो जिस किसी को इंटरेस्टेड होगा लेने के लिए और या तो दो पार्ट में लीजिए, यहाँ पे फिफ्टी सेवन रुपीज़ से लेके आप सिक्सटी के बीच में ले सकते हो, ठीक है, फिफ्टी सेवन से लेके सिक्सटी के बीच में ले सकते हो। आपको स्टॉप लॉस रखना है आपको फिफ्टी रुपीज़ का, हम्म फिफ्टी सेवन से लेके सिक्सटी रुपीज़ के बीच में ले सकते हो। स्टॉप लॉस रखना है पचास रुपये का, पचास रुपये का स्टॉप लॉस इसलिए बताया, नहीं तो इसको लेवल बदल भी सकते हो। सिक्सटी फोर का जो है, सिक्सटी फोर से लेके आप फिफ्टी वन तक जा सकते हो। फिर से जो इसके पहले जो लेवल हुआ था वो भी एक लेवल है, फिर अगर रिस्क ज़्यादा हो जाएगा, जिस किसी को अगर वेट करना है, जो भी कोई वेट कर सकते हो, तो पचास रुपये का स्टॉप लॉस से लेके पचास रुपये का स्टॉप लॉस रखिए, फिफ्टी वन रुपये से लेके सिक्सटी फोर तक बाई कर सकते हो। जो भी कोई बाई करेंगे पेन ये सॉरी Ganesh Housing, उसका इमीडिएट इसका रजिस्ट्रेशन देखना है सेवेंटी फाइव रुपीज़, जो मैं आपको वीकली टाइम फ्रेम में लेके गया था। अगर ये सब सही चलेगा तो इसको टाइम लगेगा और ये जा सकता है eighty, ninety, hundred, hundred and twenty के आसपास जा सकता है Ganesh Housing, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने कुछ मेरा थोड़ा आग बहुत दिन के बाद वो तो शायद आगे पीछे हो गया, पर एनीवे ये अल्टीमेट ये है मेरा, तो काफ़ी दूर है इसको Ganesh Housing को जाने के लिए। और इसको एक ही चीज़ कर सकता है, सर्किट पे सर्किट, सर्किट पे सर्किट। ये स्टॉक्स में कोई नया बात नहीं है, सर्किट पे सर्किट लगना। तो जो भी कोई होल्ड रखा है देखिए, अगर ये सब सही चला तो उसका ओवरऑल 175 से लेके दो सौ रुपये जाने का पूरा चांसेस है आने वाले दिनों में। फिर से ये एग्रेसिव टारगेट हो जाते हैं, तो आप जब भी स्टॉप प्लस लोगे, स्टॉक लोगे तो आपको आपको स्टॉप प्लस, तो जो मैंने एग्रेसिव टारगेट दिए हैं इसके काफ़ी टाइम टाइम मतलब उसको टाइम भी लग सकता है। आप देखो यहाँ पे ये ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ से लेके सिक्सटी फोर हो गया है काफ़ी कम टाइम पे, ये ज़्यादा टाइम लगा नहीं है। ये नवंबर से लेके मार्च, नवंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी का ब्रेकआउट दिया था मार्च, तो ऑलरेडी ये तो ऑलमोस्ट ये स्टॉक बोल सकते हैं डबल या तो तीन गुना होने को आया है स्टॉक। तो जो भी कोई स्टॉप लॉस अगर स्टॉक रखा है, जिस किसी ने मुझे पूछा है, आपको सबसे बेस्ट स्टॉप लॉस ये होगा फोर्टी फाइव रुपीज़ का। जिस किसी ने लॉन्ग टर्म के लिए रखा है स्टॉप लॉस का रहेगा उसका फोर्टी फाइव रुपीज़। जो भी कोई बाय करना है फिर से फिफ्टी वन रुपीज़ से लेकर सिक्सटी फोर के बीच में रखना है आपको, और पचास रुपये का स्टॉप लॉस रखना है। और ये स्टॉप लॉस जो भी मेरे होते हैं वो सब क्लोजिंग बेसिस पे ही होते हैं।
अगर आप ले सकते हो वो उस पर तो आपको इमीडिएट मैंने टारगेट बता दिया है। तो अगर जो भी कोई अगर फिर से थोड़ा कंफ्यूज वगैरह रहेगा तो मेरा इमीडिएट टारगेट ये ब्राउन वाला लाइन है, उसका एक बार लेवल्स जाकर देख लेना। और दूसरा मेरा टारगेट है ये वाला, उसके पहले भी कुछ रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस मैंने बताया और एक मैंने अल्टीमेट टारगेट बताया है Ganesh Housing के बारे में। तो फिर से जिस किसी को वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब ना आ, ना करना बोलो <laughs> वैसे तो कोई करता नहीं है, एनीवे तो कर देना, ठीक है। और फिर से एक बार ये पेनिनसुला लैंड और बिरला कॉर्प के बारे में देख लेना, इसमें आपको वीडियो मिलेगा नहीं नाम से, आपको यहाँ पे मिलेगा stock to buy on correction जो है 25 मार्च में मैंने दिया था, उसमें कुछ मैंने लिफ्टिंग के लेवल्स भी बताए थे, तो एक बार एक बार जाके जरूर देख लेना। तो जिस किसी को वीडियो पसंद आएगा तो मेरा डिस्क्लेमर है, एक बार डिस्क्लेमर जरूर देख लेना, मैं डिस्क्लेमर का पेज ओपन कर रहा हूँ, ये ओवरऑल मेरा डिस्क्लेमर है। Thank you.